दोस्तों नमस्कार, मैं डूंगर सिंह marwar Music School से आपका संगीत का साथी। आपको संगीत सिखाता हूँ, हारमोनियम बजाना सिखाता हूँ, गाना सिखाता हूँ। जब तक स्वर ज्ञान नहीं होगा दोस्तों, तब तक हम अपने मन से गाने नहीं निकाल पाएंगे। स्वर ज्ञान कोई बड़ी समस्या नहीं है दोस्तों, ये हमारी ही बनाई हुई समस्या है। हमने कोमल स्वर, शुद्ध स्वर, तीव्र स्वर, इनमें अधिक ध्यान दिया है, जबकि कोई स्वर कोमल नहीं है, कोई स्वर शुद्ध नहीं है, कोई स्वर तीव्र नहीं है। स्वर जैसा है वैसा ही है। उसको कोमल और शुद्ध और तीव्र हम बनाते हैं। जब हम स्केल का निर्धारण करते हैं कि हमारा सा ये है, तब आगे के स्वरों का निर्धारण होता है। तो आप सोचते हैं कि मैं शुद्ध स्वरों को पक्का कर लूं, मैं कोमल स्वरों को पक्का कर लूं, मैं तीव्र स्वर को पक्का कर लूं। अरे भाई, सभी स्वरों को पक्का कर लो, बारह ही तो बटन है, चाहे वो कोमल बने, चाहे शुद्ध बने, चाहे तीव्र बने, बारह स्वरों को पक्का करना आपको। अब बात रहती है कि हम बारह स्वर कहाँ से गिने। एक स्केल में बारह स्वर होते हैं या एक सप्तक में बारह स्वर होते हैं, दोनों ही बात एक है। एक सप्तक जो है वो भी स्केल है। दोस्तों अभी जो मैंने आपको दो तीन बातें बताई कि कोई स्वर कोमल नहीं, कोई स्वर शुद्ध नहीं, सप्तक भी एक स्केल है। और हम जब स्केल का निर्धारण करते हैं, साथ चुनते हैं, तब ये कोमल तीव्र बनते हैं। ये चीज़ जिस दिन आपके समझ में आ जाएगी उस दिन आप स्वर ज्ञान तो क्या, स्वर ज्ञान से बहुत आगे बढ़ चुके होंगे। लेकिन स्वर ज्ञान नहीं होने का कारण क्या है? कोई कहता है मुझे थोड़ा स्वर ज्ञान हुआ साहब, पूरा नहीं हुआ। तो इसका मुख्य रीजन है दोस्तों, हमने हारमोनियम को समझा ही नहीं। हारमोनियम का नाम इसलिए ले रहा हूं कि संगीत की जो शुरुआत है, स्वरों को समझने की जो प्रक्रिया है, वो हारमोनियम से ही शुरू होती है। कल्पना से सपने आते हैं, सपनों को फिर साकार किया जाता है। तो बात है कि स्वर ज्ञान नहीं होने का कारण जो है उसकी ओर आपने ध्यान ही नहीं दिया। आपने क्या किया कि जिसने भी कोई आपको अभ्यास दिया कि ये अलंकार कर दो, ये अलंकार कर दो, करने लग गए। बारह स्केलों में कर दो, बारह स्केलों में कर दिया। लेकिन एक आपका सही जगह तो होनी चाहिए कि कहाँ से मैं करूँगा तो मुझे स्वरों की समझ जल्दी होगी। हम स्वर ज्ञान क्यों करते हैं? हम स्वर ज्ञान इसलिए करते हैं कि रेडियो टीवी में आने वाले गाने, पुराने गाने हम बजा सकें।
या हमने कोई भजन सुना, कोई गाया किसी ने, चाहे पुराना हो चाहे आजकल का नया हो, सुना और उसको हम हारमोनियम पे निकाल दें। तो शुरुआत में आपको हारमोनियम का सहारा लेना पड़ेगा, उसके बाद में आप तानपुरा का सहारा ले सकते हैं या बिना सहारा भी गा सकते हैं। जितने भी बड़े कलाकार हैं वो कोई हारमोनियम लेकर बैठ के नहीं गाते। जब स्वर ज्ञान हो जाता है तो फिर आपको किसी सहारे की जरूरत नहीं रहती। दोस्तों, मेरे कहने का मतलब ये है, इस वीडियो को आपने बिना स्किप किए पूरा देख लिया तो आपको स्वर ज्ञान होके ही रहेगा। तो दोस्तों, जब भी आप हारमोनियम सीखने जाते हो, और भी कोई इंस्ट्रूमेंट सीख लो भले, लेकिन हारमोनियम ही ज़रूरी है सबसे पहले। तो उसमें आपको सप्तक के बारे में बताया जाता है, फिर मध्य सप्तक के बारे में बताया जाता है, और इसमें बटनों के नाम वगैरह ये सारे बताए जाते हैं। और शुरुआत जो है वो आपको पहली काली से कराई जाती है। हारमोनियम पहली सफ़ेद से शुरू होता है, तो सफ़ेद बटन जो है ये पाश्चात्य संगीत में काम में लिए जाते हैं, वहाँ उनका चलन वो है, उनकी समस्या है। हमारे यहाँ पहली काली मध्य सप्तक पहली काली से, भारतीय संगीत पद्धति में पहली काली को सा माना गया है, मतलब यहाँ से सप्तक माना गया है, मध्य सप्तक। तो हमें गुरुजन जो भी सिखाते हैं वो सब पहली काली से सिखाते हैं। पिच हमारा ये है, यहाँ से जो सारे ग म प ध नि सा बनता है यहाँ से बताते हैं। इसका निर्धारण, सा का निर्धारण हो गया तो आगे रे ग म प ध नि सा शुद्ध और कोमल और सब वो बनते हैं। अगर इसकी जगह ये कर दें, ये कर दें या ये कर दें तो ये सारे शुद्ध और कोमल जो है वो चेंज हो जाएंगे। तो सिखाते हमको पहली काली से हैं और काले बटन से हमारे संगीत की शुरुआत है, शास्त्रानुसार है ये बात। और अधिकतम काले बटन जो है वो हमारे बिलावल थाट में आते हैं, पांचों बटन आते हैं इसमें, सा रे ग म प ध नि सा। तो हमें इसकी ओर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। हमारे दिमाग में भी एक चित्र होता है हारमोनियम का, जब हम हारमोनियम बजाते हैं, सोचते हैं हारमोनियम बारे में, तो सीधे ये काले पांच काले बटन आते हैं, दिमाग में छपा हुआ है। शुरुआत में सी शार्प से हमको सारे ग म प ध नि सा बजाया आना सिखाया जाता है। इवन की फिंगर पोजीशन का निर्धारण जो है वो भी हमको, फिंगर पोजीशन का तरीका जो है वो भी हमको यहीं से सिखाया जाता है कि पहला बटन पहली उंगली, दूसरा बटन दूसरी उंगली, तीन काले बटन तीन ये उंगलियां, वापस ये पहला बटन पहली उंगली, जाते आते चा उंगली चेंज नहीं होगी, ये दो बटन आपके जो हैं अंगूठे से बजेंगे।
तो पूरा किसी स्केल से हो, हारमोनियम बजाने का पैटर्न यही चलेगा, नियरेस्ट लगाना पड़ेगा आपको। तो पहली काली बहुत ही महत्वपूर्ण हुई। इसकी आवाज़ शुरू में हमने सारे गमा पद निशा की जानकारी ली, तब इसकी आवाज़ सुनी। बेसिक अलंकार इसी बिलावल थाट में सी शार्प से ही कराए जाते हैं। उसके बाद हमारी स्केल निर्धारण की जाती है कि हमारी स्केल सी शार्प है या डी शार्प है या ए शार्प है या जी शार्प है। लेकिन इससे पहले हम सी शार्प स्केल से बहुत कुछ काम कर चुके होते हैं। गुणीजन बताते हैं कि अस्सी परसेंट लोगों की जो स्केल, गले की स्केल होती है वो सी शार्प होती है, और सी शार्प के हिसाब से उनकी रेंज का निर्धारण किया जाता है। तो जैसे हम स्केल की बात करें तो सा से सा ये तो स्केल हो गई, लेकिन आपकी गले की स्केल निर्धारण करने के लिए म तक जाना पड़ता है। सा से आप सी शार्प से आप एफ शार्प तक चले गए तो आपकी स्केल जो है सी शार्प रहेगी। इसको गिनते हुए छह बटन नीचे आना पड़ेगा आपको, एक दो तीन चार पाँच छः, ये सी शार्प, तो ये तार सप्तक का है तो ये मध्य सप्तक का आपकी स्केल रहेगी। अगर सी शार्प से आप यहाँ तक ही पहुँचे, कहाँ तक, एफ तक, तो आपकी स्केल जो है सी रहेगी। अगर आप सी डी ई तक पहुंचे तो आपकी स्केल बी रहेगी। अगर आप डी शार्प तक ही पहुंचे तो आपकी अब स्केल ए शार्प रहेगी। अगर आप डी तक पहुंचे तो आपकी स्केल ए रहेगी। ठीक है। <clears throat> उसके बाद में भी प तक आपको नीचे तक आपकी रेंज रहेगी। तो आपकी स्केल से सा नी ध प यहां और आगे म, ये इतना आपकी रेंज रहती है। उसमें आप कोई भी स्केल बजा सकते हैं, किसी भी स्केल से आप अभ्यास कर सकते हैं। यहां तक जितना आप पहुंचे उतना आप ले सकते हैं। तो जब अस्सी परसेंट लोगों की सी शार्प है, बीस परसेंट की, पाँच परसेंट की डी शार्प है, किसी की डी है, किसी की सी है, ए शार्प है, जी शार्प है। ये महिलाओं के लिए एक स्केल निर्धारण की गई है, लेकिन महिला भी जरूर नहीं कि यहीं से गाएं, ज़्यादातर वो अच्छे कलाकार वो इसी में गाते हैं। खास बात ये भी है कि जितने भी हम गाने वगैरह सुनते हैं, कलाकार अच्छे स्टैंडर्ड के सुनते हैं, तो उनकी scale C sharp, D, D sharp ये होती है। तो सिंगर भी सारे गाते भी इसी में हैं, हम सुनते भी इसी में हैं, और हम सीखना शुरुआत भी सी शार्प से करते हैं। स्केल का निर्धारण सी शार्प के अनुसार जांच करते हैं हम कि कहाँ तक पहुँचे, कहाँ तक नहीं पहुँचे। गाने भी नब्बे पचानवे percent C sharp, D sharp के होते हैं, सी शार्प के अधिक होते हैं। आपकी रेंज में है सी शार्प, आपको थाट की जानकारी दी जाती है तो सी शार्प से बताया जाता है। सारा कुछ सी शार्प का खेल है दोस्तों। अगर आप स्केल दूसरी स्केल निर्धारण करते हैं आपकी तो ठीक, कोई बात नहीं, आप उसमें रियाज कीजिए कीजिए, लेकिन इस स्वर ज्ञान के लिए सी शार्प से ही प्रयास करने पड़ेंगे आपको, क्योंकि सी शार्प के स्वर प्रारंभ में हमने सुने। जब हम बचपन में कोई बात सुनते हैं, बचपन में हमारे साथ कोई घटना होती है, तीसरी चौथी पांचवी की किताब में जो हमने कहानियां सुनी, महाराणा प्रताप की, मीराबाई की, पढ़ा उनके बारे में, वो आज तक याद है। उसके बाद में कितने भी हमने पढ़े किए वो याद नहीं रहते। तो प्रारंभ में जो आपने अभ्यास किया, इसका इसकी आवाज़ सुनी, वो आपके दिमाग में छप चुका है। बजाने को तो आप कोई भी स्केल बजा लोगे, आप असफल नहीं रहोगे, लेकिन स्वर ज्ञान को पिकअप करने के लिए आपको सी शार्प से ही अभ्यास करने पड़ेंगे। इसलिए अभ्यास में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं दोस्तों। सी शार्प में वीडियो लंबा हो रहा है, इसको शॉर्ट में करता हूं मैं कि आप सी शार्प में बिलावल थाट बजाइए, आसावरी थाट बजाइए, बस दो दो चीज़ें कर लीजिए। और इसी के अनुरूप आप कोई गाने नोटेशन के आधार पर लें तो वो इनके ऊपर बजाइए, यहीं से बजाइए, यहीं से गाइए, अभ्यास कीजिए। फिर आप अपनी स्केल में करें, वो बात अलग है, लेकिन दुनिया के साथ में आपको चलना पड़ेगा।
गाने वाले को, गाने वा जो ढोलक बजाता है, हारमोनियम बजाता है, चाहे कोई भी साज बजाता है, उसको सिंगर के साथ चलना पड़ेगा। तो हम जो गाने सुनेंगे, जो बजाएंगे, तो सिंगर जिस स्केल से अधिकतर गाते हैं तो उन स्वरों को पक्का करना पड़ेगा। वो स्केल है सी शार्प। तो आप सी शार्प पे अधिक से अधिक अभ्यास कीजिए, स्वर ज्ञान जल्दी होगा। नहीं तो फिर कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको, पहले सी शार्प में सुनना पड़ेगा, सी शार्प से सीखना पड़ेगा, फिर आपको अपनी स्केल में जाना पड़ेगा, बहुत दिक्कत आएगी। या अपनी स्केल से सी शार्प में कन्वर्ट करना पड़ेगा। बहुत गहन विषय है, लेकिन बहुत सरल बात है कि स्वर ज्ञान के लिए आपको सी शार्प से बिलावल थाट, आसावरी थाट बजावें। भैरव थाट का भी मैं नहीं कहूँगा आपको, भैरव थाट में भी आपको बहुत गलत सलाह दी जाती है कि मॉर्निंग में रियाज करें तो भैरव थाट में करें। वो तो ठीक है, मॉर्निंग का समय है भैरव थाट का, लेकिन अभ्यास अलग चीज़ है। यूँ तो थाट बजाए नहीं जाते, लेकिन हम तो अभ्यास कर रहे हैं ना, तो भैरव थाट का अभ्यास किसी भी समय हो सकता है। ये बातें स्वर ज्ञान के बातों से हटकर हैं, फिर कभी करेंगे। तो दोस्तों स्वर ज्ञान के लिए गांठ बांध लीजिए, सी शार्प स्केल से अभ्यास करें, थोड़ा बहुत डी शार्प से भी कर लें, कोई बात नहीं, क्योंकि जो हम सुनेंगे वो सारा जो रॉ मटेरियल आएगा वो इन दो स्केलों से आता है, और इस स्केल का तो हमारे दिमाग में बैठा हुआ है, क्योंकि सारा कुछ शुरुआत हमने इस स्केल से की है। और ये मुश्किल नहीं है, ये आपकी रेंज में, अगर आपकी स्केल नीचे है तो भी आपकी रेंज में, अगर ऊपर है आपकी स्केल तो भी ये रेंज में है। और गाने ज़्यादातर ज़रूरी नहीं है कि म तक जाए, गाने निपट जाते प तक, ध तक। तो विचार करें और मनन करें। ये मेरा चालीस साल के अनुभव से मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।